अब हम अपने इस महारेली के उस मोर पर आ गए हैं जिसका हम सभी को बेसबरी से इंतिजार था हमारे बीच मौजूर है All India Muslim Personal Law Board की Executive Member मोनिसा भुष्रा साहिबा जो की मुंबई से तालुक रखती है और अपने बीजी स्केडूल से वो हमारे लिए वक्त निकाल कर नहां आई है मैं तोड़ा सा ब्रीफ इंडर्ड़क्शन दे दू बाजी ने कहा कि नहीं वो बताना नहीं चाहती थी लेकिन वो प्रफेसर है महाराश्च्र कॉलेज अफ मूंबई में और फिजीडी की टीचर है एग्जिक्टिटिफ नॉMY है मुस्लिमτοस्ण लोबोट की अर अहले हम्दिलला बहती आक्टिव रही है शादानों केस से लेकर ट्रिपल तलाव दिल का मामना हो दो तमाम मामना आप में बहती आक्टिव रही है अब मैं इस कांटेंस के मकसद को आफकर वाज़ा कर दू कि आल इंडिया मस्लिन कोस्नल लॉट की तरफ से एक अपील की गई थी कि हम सब बिल कर इस बिल को प्रोटेस्ट करें वो एक ऐसा रसीन गुलवस्ता है जो तमाम मसलकों के आलिमों की कयादत में बना हुआ है हमारे मुल्क के कॉंस्टिटूशन ने सवेदान ने हमें ये हक दिया है कि हम अपनी शरीयत पर अमल कर सबते हैं परसनल लॉस्त को पूरी तरह अमल करने का पूरा हग तमाम धहने को है और इसी सोच को ध्यान में रखकर ये बोर्ट का फांडेशन रखा गया ये हमारे मुल्क में हमारे परसनल लॉस्त की हुफाज़त का काम करती है 1973 में तमाम मसलक के उलिमाओं ने इसको वजूद में लाया और इन्या मसलिम परसनल लॉबोर्ट की ताइद में आज हमने प्रिपल तरह बिल्की मुखालिफत पी और अलहम दिल्ल्ला आपकी ये कसी तादात इस बात का सबूद है कि आप सब भी मसलिम परसनल लॉबोर्ट के साथ है मैं इन्याइट करती हूँ दॉक्टर मौनिसा बुश्रो साहिबा को कि हो आए और हमारे तमाग सवाला जिसके कुछ क्लोरीज हमारे अंदर अभी में बाकी है उसके जवाब दे और हमारे कंसिप्स को क्लियर करी मैं बाजी को दावफ देती है कि वाइच नाम सिवाफ लगाब देती है कि वाइच अजबा लॉजबा कि आध मिन श्याजिय रिजीन बिस्म लॉजियरा र्राक्मान र्रकीम मखमधिहू उसलिया ला रसूली करीम अल्कुमलिल्ह स्टेज पर तश्रीफ फर्मा, मुटलिक मक्तब फिक्र से तालुक रखने वाली मौजजज खवाती और सरजमीन नाकपूर की गहरतमंद इसलामी बहनों अस्सलाम अलेकुम रह्मतुल्ह वबरकातुब सबसे पहले तो आईए हम अल्ला तबारक वटाला का शुक्र अदा करें कि उसमें शेहर नाकपूर में इस तारीखी रहली को जबरदस्त काम्याबी से हमकिनार किया और सबसे पहले में इस जड़ेली के मुंतजमी इन तमाम मर्तबे फिक्र से तालुक रखने वाले जितने भी उल्माएं किराम इस नाकपूर के अंदर जिनों ने इस रहली के इतिमान में अपना तावन पेश किया और ने तहे दिल से मुबारक बार पेश करती हूँ मैं आप तमाम खवातीन का दिल से इस्ते अकबाल करती हूँ कि आपने आल इंडिया मुस्लिम परस्नल लाबोर्ड की आवाज पर लबैक कहते हुए नाकपूर के इस शहर को एक तारीकी इतजाजी रहनी का इनाम दिया है मेरी अजीज बेनाओ ये इस बात कर शुट है कि आज की मुसल्मा लाब पूरी तरह बेड़ा है अपने हुकुप को लेकर पूरी तरह हसास आज की मुसल्मा लाब सुई भी नहीं आज की मुसल्मा लाब को नायूँ है कि उस तारीखी मरहें में उसे क्या काम नमा अंजाम देरा चाहिए तो मेरी एक एक बहन से ये दूआ होए कि एक एक बहन की या मुझूदगी को कुबूल फरमाए मैं तहों दिल से आपको मुझारत बात देती हूँ कि आपने आज के दिन अपने तमान जिम्मदारियों को बाला उताक रखते हुए लाफ्पूर के इस तारीखी चौक के अंदर ये एक जाज़ी रही और इस एक जाज़ी भरने का हुटमान किया अजीज बहनों अल्ला की बारगाह में ये दिन रिकार्ड हो रहा है और आपकी यहा मुझूदगी रिकार्ड हो रही है और आपके दरजाद बुलंड हो रहे हैं और इंशालला अजीज आपको आखरत में इसके लिए बहतरी इंज़ाय कहर्द से नमादेगा और आपको उन लोगों में आक पर नाम उन लोगों में लिक दिया जाएगा जो शरीयत से मुझार्ट करने वाले है अल्ला हो निसके रिसू recommends करने वाले है तो आपकी यहा मुझूदगी हमें जो जब्दा और रहसला वर वलबला अता करती है तो इसे मेरे पाद में बयान नहीं कर सकती मेरी अजीज़ बेनों हमारा इसलाम एक मुकबन लिजान है यह वो दीन है जिसके मतालब अल्ला तबारक टाला ने अपने कुरान करीम में फर्माया इनक दीना इन्द लाहि इन इसलाम अल्ला के मद्दी दीन तो सिर्फ इसलाम इसलाम में अकाइद है इसलाम में इबादात के तरीके है इसलाम में माशरत के तरीके बताए गए है आपसी तालुकात और लेंदेन के तरीके बताए गए है बादारों में खरीद और फरोग करने के तरीके बताए गए हैं इसलाम में अखलाग के उसूल संगाए गए हैं इसलामें खांदानी मामला को किस तरह डील करना चाहिए उसके बारे में रहुमाई की गई है यहां तक कि हमारे इस्लाम में महीं श्यासत, हुकूमत और बेनल अक्वामी कवानी तक हर मामले में रहिमाई मोड़ी दोए और इस्लाम के होते हुए हमें किसी और की तरफ देखने की जरूरत भी मेरी अजीज़ देहनों, मुस्लिन परतनला, इस्लाम और इस्लामी शरीयत का एक हिस्सा है जिसका तालुक हमारे खांदानी मामलाच है इस मुल्क पर हमने एक दो नहीं पूरे एक हजार साल हुकूमत की है जब हम इस मुल्क पर हुपणा थे, तो इस मुल्क का पूरा कानून इस्लामी कानून था लेकिन इसके बाद जब अंग्रेज़ों की हुकूमत आई तो इस्लामी कानून को हज़ा कर उसकी डिगास सेकिलर कानून लाया गया और उस सेकिना कानून के अंदर सिर्फ ये गुंगाईश रखी गई कि मजभी अकलियते यानि जो अल्पसंख्यक लोग है वो लोग अपने अपने शरीयत के मताबिक अपने अपने दीनी और मजभी उसलों और कमादानी के मताबिक अपने खांगानी मामलाक को तैक कर सकते हैं मसल्माणों को यहाख शरीयत अाप्लीकेशन आइट की शकल में मिला और यह शरीयत अाप्लेकेशन आइट 1937 में बना और यह आज हमारे सन्मद्दान यानि हमारे दस्तूर का इक फिस्सा है इस्लाम के मताबिक तरह और हल कर सकते ही लेकिन उसके साथ साथ मेरी बेहनों हमारे सम्विधान में हमारे गस्तूर में हमारे कॉंस्टिटूशन के अंदर डारेक्टिव प्रिंसिपल्स की दफार चवालीस मजूद है जिसके रूँ से इनिफॉर्म सिविल कोट को लाने की तैयारी की जाती रही है और जब सबसे पहले हमारे कॉंस्टिटूशन के अंदर हमारे सम्विधान के अंदर हमारे दस्तूर के अंदर ये दफार रखी गई थी तो सक्त अबजिक्शन दिया गया था लेकिन उस अबजिक्शन को ओहर रूल कर दिया गया और आज ये दफार चवालीस हमारे सरों पर लेटक्टिवी तलवार मेरी बेहनों हम ये फरामोश नहीं कर सकते कि बीजेपी के इलेक्शन मनिपोस्टों के अंदर कुछ बाते हैं सीपी जो सीरियोसली अबजेक्शनेबल थी जो खतरनाग थी हो रहे और बीजेपी अपने इस मनिपोस्टों पर दीरे दीरे आगे बड़ती चली जा रही है जिसमें से एक राममंदिर के क्याम का मसला है बाबरी मजजिद की जगा पर राममंदिर बनाने की बात है दूसरी बात तो यह है कि कश्मीर की खुसी हर्षियत को खतम करके स्पेशल स्टेटर्स को खतम करके उसका एक अड्मरी स्टेट की तरह बना दिया जाए और तीसरी जो चीज़ है मेरी बेनों मेरे उनिफर्म सिविल कोड को लाना चुनांचे बीजेटी जब से एक्तिदार में आई है जब से पावर में आई है जब से वो राज कर रही है तब से दीरे दीरे उनिफर्म सिविल कोड लाने की तरफ तो उसकाद्दी कर रही है बढ़ती चली जा रही है आगे बढ़ रही है तो प्रोग्रस कर रही है तो हमें ये समखना चाहिए कि ये ट्रिपल तलाग के मामले को जिस तरह मसला बनाया गया पूरे उंदुस्तान के अंदर जिस तरह उसको उचाला गया मीडिया के जरीए जिस तरह उसको टार्गेट किया गया और जिस तरह से ये सिचुएशन क्रियेट की गई कि ऐसा लगने लगा कि ट्रिपल तलाग से जादा कोई संगीन मसला कोई गंबीर प्राब्लम हमारे मुल्क में नहीं नहीं सबसे बड़ी और गंबीर समस्या ऐसा लगता था कि ट्रिपल तलाग का मसला है जो के बनवती धुक्रा दही की बात है मैं आपको बताना चाहती है कि इस दर्श्टूर की दफ़ादा 14, 15 और 21 का हवाला देते हुए जिनसी मसावात यानी जेंडर एक्वालिटी या सेक्श्वल एक्वालिटी की बनाई दी गई और ट्रिपल तलाग को एक इशू बना करके ये बताया जाने लगा कि हंदुस्तान के अंदर ये एक बहुत ही सीरियस प्रॉब्लम है और इस को उस्वाल करने के लिए इसलामी शरीयत में हस्तक्षेप करने की मुदाखिलत करने की इंटर्फिरंस करने की कोशिच की गा रही है इस पर इतना ववे लग जाए गया कि ऐसा महसूस होने लगा जो या मुल्क की तमाम मस्लिम उर्टों के सर पर तलाख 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 की तल्वा लड़क रही हो और ऐसा लगा ऐसा बताया गया ऐसा दिखाया गया ऐसा दर्शाया गया जैसे मुसल्मान मर्दों को स्वाए अपनी अउर्टों को तलाख देने के और कोई कामी नहीं जबके तलाख करेशो जबके तलाग करेशों मेरी बेहनों कान खोल कर सुनी जिए कि तलाग करेशों मिसल्मानों में हिंदों से काफी कम ये बात आपको मानिद होनी चाहिए कि सबसे ज़्यादा तलाग करेशों हिंदों में है उसके बाद क्रिस्टनों या हिसाईों में है उसके बाद सिक्खों में है उसके बाद जेनों में है और उसके बाद मिसल्मानों में है हाला कि हमारे आतलाग आसान है लेकिन इसके बावजूद हमारे आतलाग करेशों बहुत कम है और ये हमारे समाच का सबसे संगीन या खतरलाग मसला नहीं इसको मसला बनाए गया है उसको उचाला गया है इसके पीछे एक साथ इच काम करे दिए और इसका मतला पूरी शरीयक को निशाला बना है 2011 के संसस के मताबर ये रेशो यानि तलाग का रेशो सिफ 0.15% है फिगर मैं अगर मैं आपको बताना चाहूं तो आपके सामने मैं ये वाज़े कर देना चाहती हूँ कि दो हजार शादियां जो होती है उन में से कोई एक शादी तूटी है दो हजार शादियों में से एक शादी तूटी है और मिसल्मानों के अंदर ये बता रही हूँ रेशे बता रही हैं कि 2011 के सेंसस के मताबिख 2000 शादियां अगर मिसल्मानों में होती है तो उन में से कोई एक शादी तूटती है और मेरी बेहनों शादी तूटने का रीजन सिर्फ टिपल तराक नहीं होता केवल टीम तराक नहीं होता हमारे इसलाम में अलायद्गी का सेपरेशन का एक तरीका नहीं इससे पहले भी मुई बेहनों ने आपको सामने ये बात वाज़े करके रखी है कि ये हमको जंडर एक्वालिटी की दोहाई देते हैं ये हमें समझाने चले हैं कि इसलाम में जंडर एक्वालिटी नहीं है मैं आपको आगे चलके रिए बताना चाहती हूँ कि इसलाम में जंडर इक्वालिटी नहीं जंडर जस्टिस इसलाम में आपको मर्दों से वड़ा हुकूख वासिन तुम जंडर इक्वालिटी की बात करते हो लेकिन हम तुम से पूछना चाहते हैं कि तुम एक्वालिटी की बात करोगे तो उन हुकूच का क्या होगा जो इसलाम में और्दों को मिले हैं तो मर्दों को नहीं मिले हैं इसलाम नहीं नहीं का हा हा और अच तो मिला है बीवी के जहेज जहेज तो function हमारे उसका अंदर हमारे समान में उसका चलन हो गया तो आपकी देख्या देखी हमने ये इक्तियार कर लिया लेकिन हमारे इसलाम में जहेज का कोई कंसर्ट ही नहीं हमारे इसलाम में तो महर शादी के बाद पर शोहर अपनी बीवी को महर देता है हमारे इसलाम में तो बीदी को विरासप में सब जगा से इससा मिलता है हाँ और उसको देना कुछ नहीं पड़ता है मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ और ये जोंसे ये पूछना चाहती हूँ जो जेंडर इक्वालिटी का शोर मचाते हूँ वावेला मचाते हूँ उनसे मैं ये पूछना चाहती हूँ कि जेंडर इक्वालिटी की बात करते हूँ तो उन्हुक का क्या होगा जो सिर्फ औरतों को हासिल है महर का हक है नफ्ते का हक है सुकने का हक है और ये तमाम जैसे के मिच्छ से पिछली बेहनों ने ये बात आपके सामने रखी है बेटी को रहमत बनाया गया है मा के कदमों के नीचे जन्नत बनाई गयी है उस आदमी को सबसे अच्छा आदमी बताया गया है वो अपनी बीवी के लिए अच्छा है तो ये सारी इसलाम की तालिमात के बारे में तुम क्या कहते हो ता मेरी प्यारी बेहनों अलाइगी के इसलाम में एक तरीका में है जैसा कि मैं आपको बता रही हूं सिर्फ तलाग में है तलाग में भी सिर्फ ट्रिपल तलाग को एक नशिस्त में दी गई तीन तलाग को निशाना बना करके शरीयत तीन तलाग को बहाना बना करके शरीयत को निशाना बनाया गया है एक साधिश की जा रही है और हम इस साधिश को बहुत अच्छी तरह समझते हैं हम के वान हम है कि हमारी शरीयत में तलाग के अलावा जिस तरह मर्झ को अखा का है, उसी तरह ओरत को खुला का है छा थे और उस्ते आगे बड़र करके, मेरी बेहनों हमारे इस्लाम में, ओरत को तब तसके निका खा दिए छाचल है जो किसी समाज में, किसी ओरत को हासिल नहींगि एक अन्दाजे के मताबिक तीन तलाग से मताचर होने वाली कुल मुस्लिम खवातीन की तादाद मिल्क में सिर्फ दो हजार से जादा नहीं है इसके मुकाबिया में ऐसी ओरतों की तादाद बहुत जादा है जिनको उनकी शोहरों ने नब्याता रखा है में तनाद दी है लका कर रख़ दिया है अबंडं करके रख दिया है मौलक करके रख दिया है एसी ओरतों की तादाद 24 लाख और उन 24 लाख में जादातर हिंदू मही लाएं और उनमें से एक मोधी की बीवी और और ये मोदी जी अपनी बीवी को तो इंसाफ नहीं दिला सके आजादी नहीं दिला सके ना विचारी को आजाद किया कि वो अपनी दूसरी जिंदगी शुरू कर सकती थी ना उसे प्रधान मंतरी की बीवी बना कर अपने घर में रखा कोई इज़त नहीं दी उसको अपनी बीवी को नोदी को अपनी बीवी के छोड़ने के इनाम के तोर पर प्राइम मिनिस्टर की खुर्शी बिले और मुसल्मान मर्क को अगर वो अपनी अवरत को इज़त से तलाग दे देता है और दूसरी जिन्दगी गुजारने की आज़ादी दे देता है तो उसको तून साल की सदा मिले ये खाह का इंसाफ ये सच है कि तलाग जायस कामों में सबसे दादा नापसंदीदा है अल्लाग के रसूल सलिए रखाजल मबाहाद यानि तमाम जायस चीजों में सबसे दादा नापसंदीदा बना बताया है लेकिन ये भी याद रहे कि निकाह फरीकें दोनों पाइटी की रजामन्दी से होता है और तलाग को भी आपस की अंडरस्टैनिंग और महबत और समझोते के साथ खतम होना चाहिए निकाह को आपस की समझोते के साथ खतम होना चाहिए निकाह को बाकी रखने के लिए भी दोनों की रजामन्दी जरूरी है और दोनों पार्टी में से मिया बीवी में से कोई एक भी अगर रजामन नहीं है तो निकाह को बाकी रखना मुश्किन हो जाता है इसलिए इस रास्ते को खुला रखा गया है मेरी बेहनों यहीं वजा है कि सचर कमिटी की रिपोर्ट के मतादे ना तो मुसल्मानों में लड़कियों को पैदा होते ही खतन करने का रिवाज है ना तो पैदाईस से पहले मुसल्मान लड़कियों के फीटर्स को पतल करने का रिवाज है और मुसल्मानों के हाँ बीवी को जो है कहना चाहिए जिन्दा जलाने का रिवाद पायजाता है कही इस टो फड जाता है कहीं सिलिंडर फड जाता है तुम्हारे आप तलाक नहीं होती तो तुम आप अऊthose को माज डालते हो इस माल डालने से तो सो बार ही अच्छा है इस मामले में शोवर की अच्छा जहां तक तस्खे मिका का तालुक है तो मैं आपको बताना चाहूंगी कि इस मामले में शोवर की रिजामन्दी तो क्या शोवर की मौझिद्गी भी जरूरी नहीं है मैं आपके सामने एक मिसाल पेश करना चाहती हूँ और वो हजरत बरीरा की मिसाले अल्ला के रसूल स्लिल्ला की खिद्मत में एक सहाविया हजरत बरीरा आई और कहने लगी या रसुल्ला मेरे शोवर गुलाम में और मैं आजाद में चुकी हूँ अब मैं अपने शोवर के साथ जिंदगी गुजारना नहीं चाहती हूँ अल्ला की रसूल स्लिल्ला आई झाहती है अल्ला के रसूल इस तिरूवर जिंदगी जिंदगी गुजारना क्या ये आपका हुक्म ये रसूल के थे हैं नहीं बरीड़ा ये महज मेरी सिफारिच हजरत बरीड़ा कहती है रसुल अलाह한다 मैं आपकाने इस बात को मनजूर नहीं कर सकती मुझे मेरे शोहर से मेरे यूण्त कर दीजिये और मेरा निकाह खत्म कर दीजिये तो अल्हा के रसूल स्थ अपने हाथों से हजरत बरीला का निकाह फस्क खराते है इस सज़ादा और क्या आजादी चाहिए और वो भी मजबूरी के हालत में जब कभी शोहर से बीवी नाराज हो जाएगी या दोनों का एक साथ गुजारा मुश्किल हो जाएगा तो उसके लिए भी रास्ते खुले है हमारे आनिकाह जनम जनम का नाता नहीं है जनम जनम का बंधम नहीं है बलके एक रिलिजिजिस कॉंटेक्ट एक मिसातन हलीजा है उसको फर्माया गया हतना इमकान तलाक नहीं होनी चाहिए लेकिन जब आपस में बन ही नहीं रहीं हो तो दोनों को साथ रहने पर मजबूर नहीं किया जा सकता कि दोनों घुट-घुट के जिन्दगी गुजारे इस तरह तलाक मसला नहीं यकिनां जिस तरह हमारी एक बहन में पहले भी इर्चात परमाया तलाक मसाइल का हम है और इसको बाकी रहना चाहिए और तलाक का सिर्फ टुट-टलाक एक तरीका नहीं है बलकि तलाक हसंदी है तलाक आहसंदी है खुला भी है तसके निका भी है यह सारे तरीके सेपरेशन के इसलाम में соверш है और मेरी बहनों ये क्रिपन तराग बिल चुआ रहा है जिसको यह लोग पाइट करना चाती है जिसको यह लोग मनुझूर करना चाती है जिसको ये मुसलमान कम्यूनीटी के और पॲपना चाती है इस बिल के जरीये से क्या होगा आपको मालूम है इस बिल के जरीये से निकाह के बंदन से निकलने का कोई भी रास्ता खुआ नहीं रहेगा सारे रास्ते बंखिये जा रहे हैं और इस तरह तुपल तलाग को निशन को बहाना बना कर पूरी शरीयत को निचाना बनाया जा रहा है और इसके जरीये से सूरत इहाल ये हो जाएगी कि मुसल्मान अवरतों को भी तलाख हासिल करने के लिए अलाइगी हासिल करने के लिए सेपरेशन हासिल करने के लिए ना तो खुला कर रास्ता खुला रहेगा, ना फसके निकाह कर रास्ता खुला रहेगा, बलके इनको भी कोल करी के चिक्कर लगाने पड़ेंगे मेरी बेनों हमारे अंदर भी ऐसी ओरतों की तादाद बढ़ जाएगी जिनके हाँ चूले जिनके हाँ इस्टो फुटेंगे जिनके हाँ सिलंडर जो फुटेंगे और जिनको जिन्दा जलाकर मारा जाएगा ऐसी ओरतों की तादाद हमारे अंदर भी शुरू हो जाएगी तो हम नहीं चाहते कि इस दिल के बहाने शरीयत में मुदाखलत हूँ हम समझते ही कि मिसलिन खवातीन को फरेख देने के लिए ये बिल पोले लाया गया है किराय की कुछ औरतों को तैयार करके और उनको जो हतना हटकंदा बना करके उनके जरीयत से चरियत में मुदाखलत का बहाना धूना गया है और ये साज़िश की जारी है इसलाम के खिला तो हम इस साज़िश को बहुत अच्छी तरह समझते हैं मुसल्मान ओरत पूरी तरह बेगार है लोग तुम इश्रत जहां को लेकर घुनते हो तुम शायराबानों को लेकर घुनते हो आओ इन लाकों मुसलिम महिलाओं को इन लाकों ओरतों को देखो वो क्या डिमान कर रही है तुम ने पारलिमेंट की गैलरी में चंद सो मुसलिम ओरतों को बुर्का पेंकर वो पतानी मुसलिम थी अगयर मुसलिम थी और तेंठी के आदमी थे जिने बुर्टे के अंदर तुम ने बिजा दिया था और तुम ये बताने चले थे कि टिपल तलाग दिल के ये तेवर में है तो आव और देखो इन लाखों मिजल्मान अउर्तों को जो नाथपूर की सड़कों कर उत्री भी है आज और जो भूरियों के अंदर जो मालेगाओं के अंदर जो जावपूर के अंदर जो लख़गाओं के अंदर जो निस्थान के हर बड़े छोटे शेर के अंदर अपनी शरीयत के इफाज़त के लिए जो लाखों होते ही आजादी के बात से लेकर आज तक का सबसे वहां मोलन करने के लिए जो अरते निकलिनी हैं यह तुम्हें दिखाई नहीं देती हूँ और तुम यह जताना चाहते हो आज मीडिया हमारा इलेक्ट्रोनिक मीडिया और वो संदित पात्रा और वो सारे लोग तो मुसल्मान ओरतों की मिल्दा के तो नगर आते हैं मीडिया के ओपर कहा हैं वो आएं और देखें कि मुसल्मान ओरतें क्या चाहती हैं मुसल्मान ओरतें क्या दिमान कर रही हैं मुसल्मान ओरतें क्या मतालबा कर रही हैं मुसल्मान ओरतें शरीयत के कितने साथ हैं मुसल्मान ओरतें किस चरा शरीय पर जाल देने के लिए जबाएं कितनी ताजिट की बात है कि बनाना पुतल तलाग को बनाया गया तलाग के हर पिसम को खतम करने की कोशिच की जा रही है और इस तरह से हमारी ओरतों को भी कोट कचरी तक ले जाने की और उनको भी अबंडन्ट बनाने की मोठी की बीवी के हालत को तहुचाने की कोशिच की जा रही है हम ऐसी किसी कोशिच को कामियाद होने में देंगी वो चाहती है कि मुसल्मान और भी अपने जालिम शोहर से मिजाद के लिए सिजा कोट कचरी के चक्कर लगाएं जिस तरह आज हिंडी बेहनों को लगाना पड़ रहा है चाहे इस अलावगी के लिए मेरी बेहनों इस बात को समझने की कोशिच की जिए कि अगर ये बिल पास हो जाता है तो हमारी मुसल्मान और अपको शरीयत के तरीके के मुताबब अलावगी या सेपरेशन हासिल करने का जो हक हासिल है वो हासिल नहीं रहेगा और हमारी वरतों को भी अपने जालिम शोहरों से अपने बुरे मर्दों से आजादी हासिल करने के लिए अपने उन शोहरों से जो उनके साथ अच्छा सुलूक नहीं करते उन से मजाथ पाने के लिए कोट के चरी के चिक्कर काती हैंगे मेरी बहनों, अगर एक वरत 35 साल की है और उसको अपनी चुहर अपनी शादी को खतम करना चाहती है अपनी शादी से नजाथ हासिल करना चाहती है और वे कूट में जाएंगी, लाखे रुपे इसे खर्च करना पड़ेंगे, और एक लंबी मुद्दक लगेंगी, काती साल लगेंगे, पैंटी साल कि वारा थे अगर 12 साल बाध जाकर उसकी तलाप होगी, तो 47 साल की उसकी उमर होजाएंगी, 47 साल की उसकी एध होजाएंगी तो समझने की बात यह है कि यह लो तलाक इस सलासा को जो बैन करने चले हैं एक तरफ सुप्रीम कोड के जरिये से तलाक के टिपल तलाक को नलेंग वरिट किया गया और दूसरी तरफ तलाक को तुम क्रिमिनलाइज करने चले हो तुम तलाक को जुर्म बताने चले हो और तुम इसके बहाने हम समझते हैं कोई कुछ बद्वाश किसम की औरते हैं जो अपने शोहरों को जेलों की हवा खिलाने में पीछे नहीं हटेंगी और आर्टिकल 498 का जिस तरह गलत इस्तेमाल किया जा रहा है इस दवाए ट्रिपल तलाग दिल का भी खलत इस्तेमाल होगा तो इस ट्रिपल तलाग दिल को इसी वक्त खतम हो जाना चाहिए यह मिया और बीवी में जगरे लगाने वाला दिल है यह पूरे खानदान को खतम करने वाला दिल है सवाल हियर है कि शालर अगर जेल में चला जाएगा और यह जेल में जाने के बाद इसके बीवी और बच्चों की कफालत कौन करेगा उनके गुजारे का उनके खरचे का उनके रहीम सहने का इंतजान कौन करेगा क्या हुकूमत से स्कॉलर्शिप या वजी प्रजारी करने वाली हुए क्या मुर्दी के प्राइम मिनिस्टर के खजाने में से उन्हों के लिए इंतिजान किया जा रहा है अगर नहीं किया जा रहा तो फिर हमारे उपर ये बिल्का मुसल्ब किया जा रहा है इस तरह समझ लेना चाहिए कि मर्द तो दूसरी शादी भी कर सकता है लेकिन ये तलाग दिन आने के बाद जिस तरह मामला कोट में चला जाएगा औरत लग्की रह जाएगी औरत के लिए नहीं मुसीबतें खड़ी होंगी औरत के लिए नहीं प्राब्लम्स खड़े होंगे बच्चों के लिए नहीं प्राब्लम्स खड़े होंगे बच्चों के बाद कसाया सेर पे नहीं रहेगा पहले ही मुस्लिम मर्दों को जेलों में ठूसने के लिए ये लोग बेताब हैं मेरी बेहनों हमें अपनी शोहरों के खिलाब भणका कर यह लोग हमारे शोहरों से अपनी जोहों को भणना चाहते हैं तो हम मैसावज़त भर्किस नहीं होने देंगे एक बात यह भी है यो इक बात यह भी है कि दूसरे मखेब के लोग बीबी को छोड़ दे तो एक साल की सजा होती है लेकिन मुस्लिम मर्द को अगर छोड़ दे मुस्लिम मर्द अगर ओरत को छोड़ दे तो उसे तीन साल की सजा दी जा रही है मेरी बेनों मैं आप से ये बताना चाहती हूँ कि हाँ हमें मालूम है तीन तलाख जो है वो शरीयत में नापसंदीदा है तीन तलाफ जो है उसको खत्म करना है तीन सलाफ हमारी समाथ शुदार के जरीये से इसलाह माच्वा के जरीये से खत्म कर सकते हैं हम इसका अचान तरीका यह है कि हम अपने निकालामे में ये शर्त रखे कि टियूंत तलाफ जो है वह राजित्र शहर किसी भी हालत में इतनी दूलाफ में त्राफ नहीं दे जाकती है मेरी बैनों ये शर्त मेन में डाली जानी चाहिए और उसके साथ हुए इसके बात होनी चाहिए पर ना होगा इस तरह उस से जर्माना लेकर के इस मसले को हल किया जा सकता है। कि महरबानी की जरूरत नहीं है हम यह पूछना चाहते हैं मैं यह सवाल करना चाहती हूं कि वह मुदी जो है अब मुसल्मान और तो बहने कह रहा है किस मुद्ध से बहने कह रहा है कि हमें गुजरात याद नहीं है यह मदी उस वक्त गुजरात का चीफ मिनस्टर था जिस वक्त मुसलिन आर्टों के साथ जिनसी दह्शतगर्दी की गई उनके कपर उतार गए उनको नंगा किया गया उन उनके रास्ते में रस्याद पकड़के खड़ा हुए यह लोग और जब वो गिर्टी गई तो उनके साथ बलादकार करके उसके वीडियो बना करके दुनिया भर में पहला यह जिंसी दोज़त कर्टी करने वाला मोदी हमारा भारी कैसा हो चखता है और यह वहीं मादी था ज उनको जो करना है वो करो मुसल्मानों के साथ गोदरा के बाद उसके कराता तुम्हें जो करना है करो में तुम्हें खुली छूट देता हूं मेरी बैनों इसी मोदी में मुसल्मान ओरतों के इसी मोदी के कहने पर मुसल्मान ओरतों की पेटों को खाटके उनके पेट में से बच्चे निकाल करके नेजर कर उचाना गया जिता मेरी बैनों आज ये किस मुझे हमें अपनी बैने कहता है और क्यों इसके पेट में मुसल्मान ओरतों की हमदर्दी का दर्जा उठा है हम इसको पहचानते नहीं है ये कल भी हमारा भाई नहीं था आज भी नहीं हो और कभी हमारा भाई नहीं हो सकता इस मोधी को मालूम हो जाना चाहिए कि दिन 2,500 मुसल्मान औरतों को जो के तलाग से पीड़े पहें उनकी बाते लो करता है उसको ये दिमानन हो जाना चाहिए कि इस देश के अंदर हर घंटे में तीन औरतों का बलातकार हो रहा है एक घंटे में पांच औरतों को खिद्माज किया जा रहा है उसे मालूम होना चाहिए एक घंटे में आत अरतों का मोरे स्टेशन हो रहा है 2011 के सिंसत के मताबिक करोरों हिंदू बच्चियों की शादिया हुए है और प्राइबिशन अब चाहिए इमारे जाए अपनी जगा मोह देख रहा है मेरी बेनों इस मुल्क के अंदर धलीत औरतों की आबरूरेजी की केसे दिन बदिन बढ़ते जा रहे है आईए मैं आपको बताओ के राजस्थान जो इसमुई की एक रियासत है उसमें लड़कियों को जानवरों की तरह खरीदा और बेचा जा रहा है और राजस्थान के अंदर वीजेपी की हकुमत है उसको मालूम होना चाहिए लड़कियों के गए में बाख़वा प्राइस ट्रैक डाल करके उनको जानवरों की तरह खरीदा और बेचे जा रहा है ये वो मुल्क है जिसके अंदर एक दो नहीं लातों दो दासिया हिंदरों के मंदरों में संतों और महनतों की हवस की भेट चढ़ रही है क्या मोटी को ये सब दिखाई नहीं देगा खरियाना और पंजाब में शेक्स रेशोः एक हजार के मुकादे 4500-4400 को कर रहे गया है और वहाँ पर पॉलियंडरी की पॉलियंडरी की मुसीबर जो है वो देख ये के हमारे सरों पर नहरा रही है हलो मुहतरमा मुनिसा बुष्रा बाजी सहाबा के हम शुक्रों गुजार है और इतलान अर्ज है के मारा पाट बज़े तक का वक्त है इसलिए गुष्टवू मुक्मल हो जाए तो उसके बाद दुआ का मरहला है और मेमोरंडम देने के लिए खवातीर निकलने वाली है आप उतनी गुष्टवू मुक्मल फर्माने है हम सिर्फ ये कहना चाहते हैं कि आज भी इसलाम ने औरत को ये हुकोग दिये ही वो कोई और नहीं दे सकता यही वज़ा है कि निर्भया के कतल और रेप के बाद लोगों ने मतालबा किया था कि उसके मुझरिमीन को सौधी औरब बेज़ जाना चाहिए बेली के मौलाना अजाद कॉलेज में जब रेप के केसेज हुए तो अड़वानी जी ने ये मतालबा किया था कि इस तरह के केसेज को खतम करने के लिए इसलामी कवानिन की जरूरत है सौधी और एरान में आज भी औरतों के खिलाफ जराइम की तादाद सबसे कम है इसलाम में औरत बहुत ज़्यादा में पुर्वकार और बाइज़त है यही वज़ा है कि इसलाम आज दुनिया का सबसे तेजी से बढ़ने वाला मज़ब है पास्टेस्ट ग्रोइंग रिलिजन है और हम इस इसलाम की दावब उनका माम को देना चाहते है जो आज इसलाम को बढ़नाम करने पर तुलेव रहे है मैं यहाँ आप लोगों से इजाज़त नामने से तहले यहाँ मज़ूद मीडिया के लोगों से यह सराल करना चाहती हूँ कि क्या आपके अखबारात में क्या आपके चैनल्स पे यह लागों मुसलिम महिलाओं का अंदोलन बताया जाएगा यह इसका भी ब्लैक आउट किया जाएगा क्या वज़ा है कि किराय की खड़ी की भी चंद मुसल्मान औरतों को जो सच्चे दिल से मुसल्मान भी नहीं है जो दिखाने के लिए इसलाम का लबादा होरकर इसलाम को नुकसान पहुंचाने के लिए बीगेपी और आरेसस के इशारे पर खड़ी भी है उन औरतों को तो आप बहुत प्रदर्शित करते हैं लेकिन यह सब्चे मुसल्मान महिलाएं जो आज यहां लाखों की तादाद में मुझूद है इनको दिखाने के मामले में आपको क्यूं दर लगता है हम आखर में आप सबस्य आर्ज करना चाहते हैं कि आप लाख कोशुश करें बातिन से दबने वाने ए आसमानियन सौधार कर चुका है तू इंतिहा हमारा शादानों केस से लेकर आज तर टिपन तरा ना शादानों मुझूम थी ना इश्रत जहां मुझूम है आखर में मुझे ये बताने दीजिए कि इश्रत जहां जिसका सहारा लेकर के जिसका सहारा लेकर के ये पूरा टिपन तरा का कि शाबानों मजलुम थी नाज की इच्रफ जहां मजलुम है जिन में वह को तुम लेकर आते हो फिरोईन बना कर खड़ा करते हो वो तो मजलुम ही नहीं है तुम्हारे पैस दिये दे पैसे पर खड़े रहे करके मुसल्मान औरतों की नुमाइंदगी का ढूंग रचाती है ल कि ये लाखों मुस्लिम खबातीन जो आज नागपूर के संभिदान चौक पर मजूद हैं ये डिसाइड करेंगी कि हम शरीयत के अंदर कोई तब्दिली बरदाश्ट नहीं कर सकते हैं और इसके लिए हमें चाहें जिस हद तक जाना पड़े हम जाएंगे हमारा अंबलन जा कभी और कोई मदाखलत नहीं करेगी अल्लाह हमारा हमिया लाजीन जाहदी फीना लना दियना हुम सुबलना के मतला हुम यह लिया वाह और दहानान आन अल्हंदुल्ह रदीलालमी